हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल VINAY STUDY CAN में स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में हम देखेंगे ctet का पिछला ओल्ड क्वेश्चन पेपर, जिसमें हम डिस्कशन करेंगे बाल विकास के, है ना, जो सेक्शन है उसके बारे में। तो दोस्तों कुछ निर्देश दिए हैं जो आपको एग्ज़ाम दिलाने से पहले जानना जरूरी है। तो इस प्रश्न पत्र में कुल 150 वस्तुनिष्ठ प्रश्न दिए जाएंगे, जिसकी अवधि होगी 2 घंटे 30 मिनट की, है ना, 2.5 घंटे की ये क्वेश्चन पेपर होगा। और प्रत्येक में एक अंक निर्धारित होगा और गलत उत्तर पर नकारात्मक अंक का प्रावधान नहीं है, है ना। और इसमें 4 भाग होंगे और इस भाग में बहुत कन्फ्यूज़न होता है, है ना, तो थोड़ा सा देखकर फील कीजिएगा। बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र पहला होगा और दूसरा होगा जिसमें हम 1 से 30 प्रश्न देखेंगे आज के इस वीडियो सेशन में। दूसरा भाग गणित होगा और तीसरा भाग जो होगा हिंदी और चौथा भाग होगा आपका इंग्लिश। तो इसमें एग्ज़ाम जब भी दिलाने जाएं तो थोड़ा सा सोच समझकर, क्योंकि यदि आप हिंदी मीडियम वाले हैं तो आपका लैंग्वेज 2 होगा और इंग्लिश मीडियम वाले हो तो लैंग्वेज 1 आपका ऑप्शनल होगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो सेशन को विथ फुल डिस्कशन के साथ। ठीक है, वीडियो अच्छा लगता है तो दोस्तों अपने दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। तो ये है बाल विकास के बारे में देखेंगे, है ना, बाल विकास शिक्षण शास्त्र, ठीक है, child development and pedagogy. ठीक है, तो इसमें निर्देश दिया गया है निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देने के लिए सही और उपयुक्त विकल्प चुनिए। ठीक है, तो इसमें दिया है, थोड़ा सा इसमें स्टार्ट कर लूँ, है ना। तो पहला प्रश्न देखते हैं आज की इस वीडियो सेशन का। सृजनात्मकता को खाली स्थान की अवधारणा से संबंधित माना जा सकता है। ऑप्शन देख लेते हैं, रवादार बौद्धिकता, अभिसृत सोच, विविध सोच, द्रव बौद्धिकता। तो इसका जो ऑप्शन दिया है दोस्तों उसमें सही आंसर जो होगा ऑप्शन 3 होगा, है ना। पहले से इसमें राइट का चिन्ह लग गया है, है ना, इसको बदल लेते हैं, इसमें पहले पहले से राइट का चिन्ह लगा हुआ है। तो इसमें बौद्धिकता क्यों है, तो हम जानते हैं कि सृजनात्मकता को विविध सोच की अवधारणा से संबंधित माना गया है। सृजनात्मकता से नए विचारों का समावेश होता है जो संभावित समाधानों को प्रेरित करता है। सृजनात्मकता का तात्पर्य नए विचारों के उद्भव से होता है जो विविध सोच की संकल्पना से संबंधित होती है। दूसरा प्रश्न देखते हैं, किसी भाषा के स्वीकृत ध्वनि संयोजन को इसके खाली स्थान नियमों के अंतर्गत बनाया जाता है। ऑप्शन देखें व्याकरणिक, ऑप्शन 2 देखिए व्याख्यात्मक, ऑप्शन 3 देखिए विभक्ति विषयक, ऑप्शन 4 देखिए ध्वनि संबंधी।
तो इसका ऑप्शन जो करेक्ट होगा वो ऑप्शन नंबर फोर है दोस्तों। अब ध्वनि संबंधी क्यों है ना, तो इसमें बारे में देख ले। किसी भाषा के स्वीकृति या स्वीकृत ध्वनि संयोजन को ध्वनि संबंधी नियमों के अंतर्गत बताया जाता है। इसके अंतर्गत बताया जाता है कि किसी भाषा की ध्वनि किस प्रकार निश्चित ध्वनि संयोजन के नियमों को प्रदर्शित करती है। ध्वनि संबंधित नियमों के तहत भाषा स्वीकृत ध्वनि संयोजन का नियम अध्ययन किया जाता है। आगे बढ़ते हैं। जब सोचने की प्रक्रिया किसी भाषा द्वारा प्रभावित होती है तो ऐसी स्थिति को कहते हैं भाषा निर्धारित, संज्ञात्मक पक्ष, सामाजिक भाषा उद्घृत, सांस्कृतिक प्रभावित। इसका सही ऑप्शन क्या होगा, है ना, तो इसका ऑप्शन जो करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर ए, है ना। तो इसमें हम जानते हैं कि जब सोचने की प्रक्रिया किसी भाषा द्वारा प्रभावित होती है तो ऐसी स्थिति की भाषा निर्धारित कहते हैं। भाषा निर्धारण एक ऐसा विचार है जो भाषा और उसकी सीमित रचना संरचना किसी व्यक्ति की सोच, ज्ञान व अवधारणा की निर्धारण करता है। ठीक है, तो इसका ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन नंबर एक होगा दोस्तों। चौथा प्रश्न देखिए, अपने अनुभव और सुझाव के आधार पर उपकरणों में खराबी के कारण की परिकल्पना का परीक्षण कर रवि उपकरणों की मरम्मत करता है। वह उपयोग करता है कलन विधि का, मानसिक दृढ़ता का, अनुमानी विधि का, अंतर्दृष्टि का। तो यह जो है दोस्तों, इसमें रवि जो है विधि उपयोग करता है वो कौन सी विधि है, कलन विधि, है ना। क्योंकि अपने अनुभव और स्मरण के आधार पर उपकरणों में खराबी के कारण की परिकल्पना का परीक्षण कर उपकरणों की मरम्मत हेतु कलन विधि का उपयोग किया जाता है। कलन विधि का उपयोग गणात्मक समस्या का समाधान करने के औजारों के रूप में किया जाता है। इस विधि में आकलन, विश्लेषण एवं तर्क का सहारा लिया जाता है। आगे अगला प्रश्न देखते हैं, पांचवा प्रश्न। दिव्या अक्सर निर्देशित कार्यों को छोटे-छोटे हिस्सों में विभाजित कर आसान बना लेती है। वह उपयोग करती है द्वितीयक विस्तारण विधि का, ऑप्शन दो देखें द्वितीयक विश्लेषण विधि का, ऑप्शन तीन देखें क्रियात्मक जड़ता विनियामक विधि का, ऑप्शन चार देखें कम करने की विधि का, है ना। तो ऑप्शन के अनुसार इसका करेक्ट आंसर होगा वो होगा द्वितीयक विश्लेषण विधि का। ठीक है, उपलक्ष्य विश्लेषण विधि के अंतर्गत निर्देशित कार्यों को छोटे-छोटे हिस्सों में विभाजित कर उसे आसान बना लिया जाता है। इस अवधारणा का उपयोग संज्ञानात्मक विज्ञान और शैक्षणिक मनोविज्ञान के क्षेत्रों में विशेष रूप से किया जाता है। सामान्यतः समस्या के हल में इस विधि का विशेष रूप से उपयोग किया जाता है। इस विधि के तहत छात्र विविध चरणों के आधार पर अधिगम कर सकते हैं। छठवां प्रश्न देखिए, मनुष्य पुरुष और महिला की भूमिका का निर्धारण समाज करता है। यह कथन बताता है कि ए लैंगिकता एक अनुवांशिक प्रतिभा है, लैंगिकता एक अंतर्ज्ञानी अवतरण है, लैंगिकता एक सामाजिक अवतरण है, लैंगिकता एक अंतर्निहित अवतरण है। तो इसमें जो ऑप्शन होगा है ना, लैंगिकता, आप जब लैंगिक वाले पार्ट को पढ़ेंगे तो इसमें स्पष्ट लिखा है लैंगिकता एक सामाजिक प्राणी है। ठीक है, पुरुष और महिला की भूमिका का निर्धारण समाज करता है। यह कथन बताता है कि लैंगिकता एक सामाजिक अवतरण है। समाज पुरुष एवं महिलाओं के लिए एक उपयुक्त व्यवहार आदर्श के तौर पर सृजित करता है। यह अनुवांशिक, अंतर्ज्ञानी एवं अंतर्निहित अवतरण नहीं है। ठीक है, पुरुष और महिलाएं सामाजिक स्तर पर निर्णायक भूमिका निभाते हैं एवं अपने दायित्व का निर्वहन करते हैं। आगे सातवां प्रश्न देखते हैं, ग्रेडिंग, कोडिंग, आकलन और क्रेडिट संचय प्रणाली के कुछ उदाहरण हैं। ऑप्शन देख ले, बच्चों में कक्षा में बच्चों की स्थिति की निरूपण विधि, आलेख पत्र जिसे रिपोर्ट कार्ड भी कहा जाता है, अकादमिक प्रगति को दर्शाता है। ऑप्शन तीन में दिया है अधिगमकर्ताओं की उपलब्धियों की आकलन की गणना विधि। ऑप्शन चार देखिए तो परीक्षा के उत्तर पत्रों के मूल्यांकन की प्रक्रिया। तो ग्रेडिंग, कोडिंग, आकलन, क्रेडिट है ना, संचय प्रणाली के कौन-कौन से उदाहरण हैं। तो ऑप्शन के अनुसार इसमें है अधिगमकर्ताओं की उपलब्धि के आकलन की गणना विधि, है ना। इसमें हम क्या करते हैं, जो अधिगमकर्ता होता है, लर्नर होता है ना, उसके उपलब्धियों का आकलन किसके माध्यम से करते हैं, ग्रेडिंग, कोडिंग, आकलन और क्रेडिंग, क्रेडिट संचय प्रणाली का, है ना, के विधि द्वारा करते हैं। तो इसमें ग्रेडिंग, कोडिंग, आकलन एवं क्रेडिट, क्रेडिट संचय प्रणाली अधिगमकर्ता की उपलब्धि के आकलन की गणना विधि है। ये सभी बालकों की शैक्षणिक योग्यता की उपलब्धि को दर्शाने वाले माप है। यह विधि शिक्षक एवं अभिभावकों को अधिगमकर्ता की उपलब्धि के बारे में जानने में प्रमुख भूमिका निभाती है। बात करते हैं ग्रेडिंग, कोडिंग, अंकन और क्रेडिट संचय केवल शैक्षणिक योग्यता के परिणाम पर निर्धारित करते हैं, उनके नैतिक एवं व्यवहारिक परिणाम को नहीं। तो आप ध्यान रखिए, है ना, ये नैतिक और व्यवहारिक परिणाम को निर्धारित नहीं करते। आठवां प्रश्न देखते हैं, अधिगमकर्ताओं की उपलब्धि का आकलन शिक्षकों की सहायता से करता है। ऑप्शन दिया है, शिक्षण अधिगम विधि की प्रभावशीलता का मूल्यांकन करने में, कक्षाओं में अधिगमकर्ताओं की क्षमता समूह बनाने में, शिक्षण के लिए गतिविधि की सूची तैयार करने में, अधिगमकर्ताओं के प्रदर्शन का रिकॉर्ड करने में। तो इसका ऑप्शन होगा दोस्तों अधिगमकर्ताओं के प्रदर्शन का रिकॉर्ड करने में, है ना। ऑप्शन चार इसका करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि हम जानते हैं कि अधिगमकर्ताओं की उपलब्धि का आकलन शिक्षकों को अधिगमकर्ताओं के प्रदर्शन का रिकॉर्ड रखने में सहायता प्रदान करता है। ऐसा करने से अधिगमकर्ताओं में प्रभावी सुधार हेतु योजनाओं के क्रियान्वयन में सहायता होता है, सहायक प्रदान करता है। इससे विद्यार्थियों के शैक्षणिक प्रदर्शन में भी गुणात्मक सुधार लाया जा सकता है। आगे देखिए नौवां प्रश्न, समावेशी शिक्षा खाली स्थान के सिद्धांत पर आधारित है। समता एवं समान अवसर, सामाजिक अस्तित्व एवं वैश्वीकरण। ऑप्शन तीन देखिए विश्व बंधुता, ऑप्शन चार देखिए सामाजिक संतुलन। तो इसमें जो है दोस्तों ऑप्शन नंबर एक ही इसमें सुटेबल है, समता एवं समान अवसर। ठीक है, समावेशी शिक्षा समा, समावेशी शिक्षा उन लोगों के लिए है जो विशिष्ट बालक होते हैं, है ना। तो इसमें देखिए समा समावेशी शिक्षा समता एवं समान अवसर के सिद्धांत पर आधारित है। समावेशी शिक्षा के अंतर्गत समाज के सभी वर्गों को भेदभाव रहित एक ही वर्ग या कक्षा में शिक्षा की व्यवस्था की जाती है। समावेशी शिक्षा लोकतांत्रिक प्रणाली का अभिष्ट लक्षण भी माना जाता है। इसमें दिव्यांगों के लिए भी शिक्षा का उचित प्रबंधन किया जाता है ताकि वे शिक्षा से वंचित ना हो सके। ठीक है दोस्तों, ये ऐसे प्रश्न आएंगे, है ना, आपको थोड़ा सा सोच समझकर इसका आंसर देना होगा, है ना। अगला प्रश्न देखते हैं, दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम खाली स्थान वर्ष में लागू हुआ था, है ना। वर्ष अब आपको ऑप्शन दिया है उन्नीस सौ पंचानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हज़ार सोलह और उन्नीस सौ बयानवे। तो इसका जो है करेंट क्वेश्चन था, है ना, अभी हाल फिलहाल के हिसाब से, तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी होगा, है ना, दो हज़ार सोलह। दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम दो हज़ार सोलह में लागू किया गया था। यह अधिनियम समाज समान अवसर व पूर्ण भागीदारी अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ पंचानवे के स्थान पर लागू किया गया था, है ना। आप उन्नीस सौ पंचानवे लगाकर नहीं आएंगे। इस अधिकार में या इस अधिनियम के अंतर्गत दिव्यांगजनों को विशेष संरक्षण प्रदान किया गया और इसके अंतर्गत, है ना।